Hello everyone, welcome back to my channel. So आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ Richfeel skin whitening facial kit का रिव्यू और इसका डेमो। सो ये फाइव स्टेप का पूरा फेशियल है। इसमें आपको cleanser, scrub, gel, massage cream और पैक मिल जाएंगे। इस तरफ इसके बेनिफिट्स लिखे हुए हैं कि इस फेशियल का क्या बेनिफिट है। ये ऑल स्किन टाइप के लिए है और ये आपके स्किन के कॉम्प्लेक्शन को लाइट करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है और अगर आपकी स्किन पे डार्क स्पॉट्स हैं, पिगमेंटेशन है तो उसको भी रिड्यूस करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है और ये इसके स्पेशली टैन स्किन वालों के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। इस तरफ इसके इंग्रेडिएंट्स लिखे हुए हैं। बैक साइड चलेंगे तो यहाँ पे लिखा हुआ है इसका प्राइस। इसका जो प्राइस है वो है rupees two twenty five, but after discount आपको बहुत कम प्राइस में आपको मिल जाएगा। और इसका जो शेल्फ लाइफ है वो है थ्री इयर्स की और पर शैशे आपको सिक्स ग्राम मिल जाएगा। और इसको ओपन करने पर ये कुछ इस तरीके से है। इसमें आपको इस तरीके से शैशे मिलेंगे और इसके अंदर की साइड देखेंगे तो यहाँ पे सब कुछ मेंशन है, जैसे कि फर्स्ट स्टेप, सेकंड स्टेप कौन सा है, थर्ड स्टेप कौन सा है, फोर्थ, फिफ्थ कौन सा है और यहाँ पे इसका टाइमिंग भी सब कुछ मेंशन है। तो आपको यूज़ करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प रहेगी क्योंकि कुछ लोगों को समझ नहीं आता कि फर्स्ट स्टेप कौन सा करें, सेकंड कौन सा करें। तो इस वाली फेशियल में सब कुछ मेंशन है, step first, second, third and fourth इस तरह से। तो आपको ये शशे कुछ इस तरह से मिलेंगे और ये वन टाइम का फेशियल होता है, आपको इस फेशियल को वन टाइम ही करना होता है। सो इस फेशियल को करना कैसे है, चलिए वीडियो की तरफ। तो फेशियल स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले तो आप अपनी ज्वेलरी को निकाल दें और अपने हेयर को अच्छे से टाइट कर लें, देन उसके बाद ही आप फेशियल स्टार्ट करें। उसके बाद आपको इस फेशियल में चाहिए एक बाउल, उसमें पानी चाहिए और आप कॉटन या फिर स्पंज या फिर टिश्यू ले सकते हैं। इस फेशियल का फर्स्ट स्टेप है क्लींजिंग मिल्क और कोई भी फेशियल हो उसका पहला स्टेप क्लींजिंग मिल्क ही होता है और इसकी मसाज आपको करनी है फोर टू फाइव मिनट्स। तो क्लींजिंग मिल्क की मसाज आप चार से पाँच मिनट कर सकते हैं, इससे ज़्यादा मत करें। और ये आपकी स्किन पे जितना भी पॉल्यूशन होगा, जितना भी डस्ट होगा, उसको बहुत अच्छे से क्लीन कर देगा और इस तरीके से आपको मसाज करनी है सर्कुलर मोशन में। हाथों का जो प्रेशर है आपको बहुत ज़्यादा टाइट नहीं रखना, नॉर्मल प्रेशर रखना है और मसाज करनी है और सारे स्टेप्स को आपको ऊपर की तरफ करने हैं। तो कोई भी स्टेप को आपको नीचे की तरफ नहीं करना, इससे आपकी स्किन लटक जाएगी और ऊपर की तरफ करने से आपकी स्किन लिफ्टेड रहती है। देन आपको क्लीन कर देना है। एंड देख रही काफ़ी अच्छा इसका टेक्सचर था, सीरियसली मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा एंड मैं इसको फर्स्ट टाइम यूज़ कर रही थी। सेकेंड स्टेप है इसका स्क्रब और स्क्रब आपको करना है पाँच से सात मिनट। और ये कुछ कुछ इस तरीके से था जैसे वो एवरीथ का वॉलनट होता है ना, कुछ कुछ उस तरीके से। तो इसके जो पार्टिकल्स थे थोड़े से मोटे थे, तो आपको ध्यान देना है इसकी जो मसाज है बहुत ही ज़्यादा हल्के हाथों से, जेंटली हैंड से आपको करना है और राउंड राउंड सर्कुलर मोशन में करना है। स्क्रब को आपको ज़्यादा अच्छे से नोज़ के पास करनी है क्योंकि नोज़ के पास ही हमारे वाइट हेड्स और ब्लैक हेड्स रहते हैं, तो स्पेशली नोज़ पे थोड़ा ज़्यादा करना है आपको।
तो इसका प्रेशर बहुत ही हल्का रहना चाहिए। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि आपका हाथ नहीं चल रहा है, क्रीम सूख गई, तो आपको बीच बीच में पानी लेते जाना है। उसके बाद मैं इसको क्लीन कर दूँगी और आपको कोई भी स्टेप करने के बाद में आपको वॉश नहीं करना, सिर्फ उसको कॉटन से इस तरीके से क्लीन करना है। थर्ड स्टेप है इसका जेल और इसकी मसाज करनी है आपको सात से आठ मिनट। अगर आप कोई अल्ट्रासोनिक मशीन या फिर गैल्वेनिक मशीन यूज़ कर रहे हैं तब इसकी मसाज आपको थ्री टू फोर मिनट्स करनी है और पूरा इस तरीके से लेना है। देन आपको फेस एंड नेक पे अप्लाई करना है। तो इस वाले फेशियल में मैं कोई स्टेप्स बहुत ज़्यादा डीपली आपको नहीं बता रही हूँ, किसी नेक्स्ट वीडियो में आपको बहुत अच्छे से स्टेप्स बताऊंगी, बट आपको यहाँ पे करने का तरीका बता रही हूँ। तो आपको इस तरीके से मसाज करनी है और सारे स्टेप्स को आपको ऊपर की तरफ करने हैं। अराउंड द आईज़ आपको बहुत हल्के हाथों से मसाज करनी है और कुछ पॉइंट्स होते हैं उनको आपको दबाने हैं, लाइक इस तरीके से। तो आपको सारे स्टेप्स ऊपर की तरफ करने हैं, इससे आपकी स्किन लिफ्टेड रहेगी, स्किन टाइट रहेगी। देन आपको क्लीन कर देना है एंड सी देखेंगे आप काफ़ी अच्छे से स्किन स्मूथ हो जाएगी, हाइड्रेटेड हो जाएगी स्किन। तो जो फोर्थ स्टेप है वो है मसाज क्रीम। इसको आपको करना है 10 से 15 मिनट के लिए और पूरा शैशे आपको यूज़ कर लेना है। फेशियल का बेस्ट रिज़ल्ट आपको तभी मिलेगा जब आप आ, उस फेशियल का जो क्रीम है उसको पूरी तरह से यूज़ करें। कुछ लोग क्या करते हैं, वन टाइम फेशियल को टू टाइम में कर लेते हैं, बट वो सही तरीका नहीं है। और ये वाले क्रीम का टेक्सचर इतना ज़्यादा बटरी सॉफ्ट है, आपको लगेगा लाइक आप कि किसी ऑयलिंग से आप मसाज कर रहे हो, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है। और इस वाली क्रीम का बेस्ट पार्ट मुझे ये लगा कि मुझे बीच में एक बार भी कहीं भी पानी लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ी। इस क्रीम ने इतना ज़्यादा ऑयल छोड़ दिया अपना कि वो मेरा हाथ इतना स्लिप कर रहा था एंड बहुत अच्छे से मसाज कर रहा था। तो आपको इसको टाइम लगा के मसाज देनी है जब तक कि ये क्रीम आपकी स्किन के अंदर पेनिट्रेट ना हो जाए, अब्जॉर्ब ना हो जाए। आप देख रहे हैं कितने अच्छे से ऑयल स्किन पे आ चुका है एंड ये सच में काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। अगर आपकी स्किन ड्राई है, आपकी स्किन डल हो चुकी है एंड एंड बिल्कुल भी आपकी स्किन पे ग्लू नहीं है, तो ये वाला फेशियल आपके लिए बहुत ज़्यादा बेस्ट है। मेरा जो फर्स्ट एक्सपीरियंस रहा इस फेशियल के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा रहा एंड आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा स्मूथ स्किन हो चुकी है इस मसाज क्रीम से।
एंड जो लास्ट स्टेप है वो है फेस पैक। ये ड्राई फॉर्म में आता है कुछ इस तरीके से, आपको इसका पेस्ट बनाना पड़ेगा। आपको इसे पानी के साथ या फिर रोज़ वाटर के साथ इसे मिक्स करके पेस्ट बना सकते हैं। तो ज़्यादातर फेशियल में जो फेस पैक आता है वो रेडीमेड आता है, आपको उसको सिर्फ डायरेक्ट इसको लगा लेना होता है, बट इसमें आपको पेस्ट बनाना पड़ेगा जो कि काफ़ी अच्छी बात है।
इस पैक को आप दो से तीन बार यूज़ कर सकते हैं क्योंकि काफ़ी अच्छी क्वांटिटी में ये आपको मिल जाता है। और इसको आपको नीचे की तरफ नहीं लगाना है, कोई भी फेस पैक आपको अपवर्ड डायरेक्शन में लगाना है, तो इस बात का ध्यान रखें। इससे क्या होगा, आपकी स्किन लिफ्टेड रहती है अगर आप ऊपर की तरफ लगाते हैं तो। इस पैक को आपको रखना है कम से कम पंद्रह से बीस मिनट या फिर दस से पंद्रह मिनट। जब ये ड्राई हो जाए तब आपको क्या करना है, आ, पानी लेना है थोड़ा सा, उसको पैक को गीला करना है। आपको डायरेक्ट उसको वॉश नहीं करना या फिर डायरेक्ट किसी चीज़ से क्लीन नहीं करेंगे, पहले आप उसे गीला कर लें, फिर दो से तीन मिनट आप इस तरीके से मसाज करें, देन आप क्लीन करें। कोई भी फेशियल का रिज़ल्ट है ना वो तभी आएगा जब आप उसे प्रॉपर स्टेप के साथ करेंगे। तो ये वाला फेशियल काफ़ी ज़्यादा अच्छा था, सीरियसली मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा, स्पेशली अगर आपकी स्किन टैन हो गई है, आपकी स्किन डल हो गई है, आपकी स्किन पे कोई ग्लो नहीं है, देन आप ये वाला फेशियल कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। इसने मुझे काफ़ी ज़्यादा ग्लो लेकर के आया मेरे फेस पे और ये काफ़ी ज़्यादा रीज़नेबल है। अगर आप यही वाला फेशियल किसी पार्लर में कराने जाएंगे तो आपको 700 से 800 आपसे चार्ज करेंगे, बट आप 125 में आप इसे घर पे कर सकते हैं। इसका प्राइस वैसे 225 है, बट आपको 40 टू 50 परसेंट का डिस्काउंट आपको इसमें मिल जाता है। तो 125 का फेशियल होता है एंड रिज़ल्ट ऑसम है, तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करें।